Hello foodies, welcome back. It's time for cooking and creativity. आज मैंने बनाया हेल्दी ब्रेकफास्ट और लंच के लिए टिफ़िन रेसिपी है। बच्चों के लिए टिफ़िन में या बड़ों के लिए लंच बॉक्स की रेसिपी है। बीट रूट पनीर पनीर स्टफिंग के साथ मैंने बनाया है paneer Paratha. बहुत ही टेस्टी बनता है और एकदम हेल्दी रेसिपी है। इसको आप सर्व करेंगे टमाटो केचप के साथ या फिर ग्रीन चटनी के साथ। यहाँ पर मैंने टमाटो केचप के साथ सर्व किया है। इस रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर बीटरूट को इस तरह से कट करके लिया है। कट के किया हुआ बीटरूट को हमें उबाल कर लेना है और इसे हम उबालने के लिए रख दिया है पानी और इसी के अंदर बीटरूट डाल के फिर इसको अच्छे से उबाल कर लेना है। देखिए, अच्छे से इसे पाँच मिनट के लिए उबाल कर लिया है मैंने। बीटरूट पक चुका है। अब उसे ठंडे होने के लिए साइड में रख दिया है। अब पनीर का स्टफिंग रेडी करते हैं। पनीर के स्टफिंग के लिए यहाँ पर मैंने पनीर लिया है 200 ग्राम जितना और उसमें डाल लिया है बारीक कटा हुआ प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर। टमाटर का बी निकाल लिया है मैंने। बी निकाल कर इसको अच्छे से फाइनली चॉप करके लिया है। अब मैंने यहाँ पर मसाले ऐड किया है। बहुत ही कम मसाले डाले हैं, जैसे कि हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार और चिली फ्लेक्स डाल दिया है। आप चाहिए तो बारीक बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक चम्मच धनिया पाउडर लेके इसको एक बार अच्छे से मिक्स करके लिया है। मिक्स किए हुए स्टफिंग में मैंने धनिया ऐड किया है, बारीक कटा हुआ। धनिया ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स करके लेंगे। हमारा स्टफिंग रेडी हो चुका है। अब यहाँ पर मैंने लिया है गेहूँ का आटा। गेहूँ के आटे में अजवाइन को क्रश करके डाल दीजिए, इससे फ्लेवर अच्छा आ जाएगा। अगर आप नहीं चाहते हो तो आप स्किप कर दीजिए और साथ में डाल दीजिए नमक थोड़ा सा हल्का सा। फिर एक बार इसको अच्छे से मिक्स करके लेंगे आटे को। उसके बाद यहाँ पर जो बीट रूट हमने पका के रखा था उसका पानी जो है वो इसमें डाल लेना है। और पके हुए उबले हुए बीट रूट को हमें फेंकना नहीं है, उसमें चाट मसाला और नमक ऊपर से ऐड करके आप सर्व कर सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। और यहाँ पर हमारा आटा गूंद कर हो चुका है। आटा मैंने ज़्यादा सख्त नहीं किया है, मीडियम रखा है। इस तरह गूंदे हुए आटे का एक बॉल करके लेना है इस तरह से और इसको हथेली हाथ में रखकर इस तरह से फ्लैटन करते हुए साइड साइड में और इसको इस तरह से हमें करके लेना है एक राउंड शेप में। इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच भर के स्टफिंग। स्टफिंग ज़्यादा ही डाल लीजिए क्योंकि स्टफिंग कम रहेगा तो फिर टेस्ट अच्छा नहीं आता है, इसलिए स्टफिंग का ध्यान रखिए। और ऊपर से इसको अच्छे से कवर करके लेंगे थोड़ा छोटा छोटा करके। ये देखिए इस तरह से आप कवर कर लीजिए। एक दो बार आप प्रैक्टिस करोगे तो एकदम परफेक्टली हो जाएगा। इसको फिर सूखे आटे के साथ हमें बेल कर लेना है और बीच बीच में हमें साइड्स को अच्छे से प्रेस करते रहना है ताकि ज़्यादा बेलने की ज़रूरत ना पड़े। बेले हुए पराठों को, पराठे को हम तवे पर डाल देंगे। अच्छे से इसे सेक कर लेंगे लो फ्लेम पे। फ्लेम यहाँ पर लो पे ही रखिए ताकि अंदर से अच्छे से पक जाए और बाहर से भी एकदम क्रिस्पी हो जाए। लो फ्लेम पे हम इसको अच्छे से पकाएंगे और ऊपर से डाल देंगे बटर। बटर नहीं चाहते हो तो आप घी डाल दीजिए। घी डालकर अच्छे से इसको पका के ले लीजिए दोनों साइड से, देखिए ये अच्छे से पक जाए। देखिए यहाँ पर हमारा पराठा रेडी हो चुका है। बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ ये बना है। एकदम perfect recipe है और हेल्दी रेसिपी है। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट कीजिए कि आपको कैसी लगी।